फुटर है। तो अब हम हेडर क्रिएट करेंगे जो कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ लेफ़्ट साइड पर लोगो है, टॉप राइट पर नेविगेशन लिंक है, जिससे हम बाकी के सारे पेजेस पर जा सकते हैं। फुटर में हम फिर से लोगो ऐड करेंगे, फिर हमारे legal pages, privacy policy, terms of services, ये जो भी पॉलिसी आप ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। चलते हैं और website header क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी में मेन मेन्यू क्रिएट करेंगे जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके लिए हमें WordPress डैशबोर्ड पर जाना होगा, फिर हमें अपीयरेंस पर जाकर मेन मेन्यू पर क्लिक करना होता है। हम अपनी मेन मेन्यू को एक नाम देंगे, क्रिएट मेन्यू पर क्लिक करेंगे। हमें अपनी मेन मेन्यू में दोस्तों यहाँ पेज ऐड करने हैं। पेज के अंदर हम व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे। अब हमें अपना ब्लॉग पेज ऐड करना है। अपना अबाउट पेज और कॉन्टैक्ट पेज ऐड मेन्यू पर क्लिक करिए। अब हम देख सकते हैं कि हमारे पास मेन नेविगेशन मेन्यू पर ये सारे पेज हैं। हम इन्हें ड्रैग करके भी मूव कर सकते हैं। जो यहाँ टॉप पर हैं वो पहले जाएँगे। मेन मेन्यू सेटिंग्स के अंदर हमें डिस्प्ले लोकेशन चूज करनी है कि ये मेन मेन्यू कहाँ पर डिस्प्ले होगी। मैं मेन यूज करूँगा, जिसका मतलब है कि ये website header पर शो होगी। सेव मेन्यू पर क्लिक करते हैं, यहाँ जाकर अपनी website को देखते हैं। और दोस्तों अभी यहाँ राइट क्लिक कीजिए, open in a new tab. अब हम देख सकते हैं कि देखिए ये नई मेन्यू है। इस मेन्यू को कस्टमाइज करने के लिए हमें कस्टमाइज पर क्लिक करना होगा ताकि ये बिल्कुल ऐसी ही दिखने लगे। सबसे पहले मैं इस टॉप बार को डिसेबल करूँगा, जो कि हेडर के ऊपर वाली बार है। टॉप बार पर क्लिक करते हैं और जनरल पर जाते हैं और इनेबल टॉप बार ऑप्शन को अनचेक करते हैं। अब आप देख सकते हैं कि टॉप बार हट गई है। पब्लिश पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हेडर के नीचे आपको जो बॉर्डर दिख रहा है मैं इसे हटाना चाहता हूँ। तो मैं अभी मेन मेन्यू पर वापस जाता हूँ, हेडर पर जाऊंगा, जनरल पर हेडर बॉर्डर बॉटम के लिए हम डिसेबल पर क्लिक करेंगे तो ये बॉर्डर हट गया है। पब्लिश पर क्लिक करते हैं। एक स्टेप पीछे जाकर मेन्यू पर क्लिक करते हैं। हम इफेक्ट ऐड कर सकते हैं जो कि इन लिंक पर होवर करने पर दिखेगा। मैं ये अंडरलाइंग इफेक्ट ऐड कर दूंगा जो तब दिखेगा जब हम इस नेविगेशन मेन्यू पर होवर करेंगे। इसके लिए आपको लिंक इफेक्ट पर जाना है, फिर अंडरलाइन फ्रॉम लेफ्ट। इसके बाद जब हम लिंक पर जाएंगे तो आप इस इफेक्ट को देख सकते हैं। तो आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। लिंक इफेक्ट के नीचे कलर पर जाइए, हम इसे ब्लू से हमारी website के एक्सेंट कलर में चेंज करेंगे।
मैं ये कलर लूँगा और इस फ़ील्ड में कलर कोड पेस्ट कर दूँगा। फिर मैं ये विंडो बंद कर दूँगा। अब हम जब यहाँ पर आएँगे तो हमें ये ग्रीन अंडरलाइन दिखेगा। नीचे स्क्रॉल करते हैं। लिंक कलर के लिए ये तो केवल टेक्स्ट का कलर है। मैं इसे भी अपने डिफ़ॉल्ट कलर में चेंज करूँगा। टेक्स्ट के लिए ये वाला है, इस कोड को कॉपी करेंगे। यहाँ इसे पेस्ट करेंगे। अब कलर चेंज हो गया है। मैं यहाँ पर सर्च फ़ंक्शन को डिसेबल भी करना चाहता हूँ तो मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा और सर्च आइकॉन देखूँगा। मैं इसे डिसेबल में चेंज करूँगा और अभी ये चला गया है। अब पब्लिश पर क्लिक करते हैं। अब लास्ट में मैं इस मेन्यू का फॉन्ट साइज़ चेंज करना चाहता हूँ। तो ऊपर स्क्रॉल करते हैं, दो स्टेप पीछे जाते हैं, टाइपोग्राफी पर जाते हैं और मेन मेन्यू पर जाते हैं। यहाँ पर हम फॉन्ट साइज़ चेंज कर सकते हैं। अभी ये 13 पिक्सल्स में है तो इसे मैं 17 पिक्सल्स कर दूँगा ताकि मेन्यू थोड़ी बड़ी हो जाए। फिर पब्लिश पर क्लिक करेंगे। अब हम हेडर में अपना लोगो ऐड करेंगे। यहाँ पर वापस जाते हैं और वापस जाके हेडर पर हम जाएँगे और लोगो पर क्लिक करेंगे। हम सेलेक्ट लोगो पर दोस्तों क्लिक करते हैं और हम यहाँ पर अपना लोगो ट्रैक कर सकते हैं। मैंने इस website के लिए प्रिपेयर कर रखा है जो कुछ इस तरह दिखता है। सेलेक्ट पर क्लिक करते हैं। अब देखिए हमें यहाँ दोस्तों पूरा लोगो चाहिए तो क्रॉप करेंगे इमेज, तो क्रॉप इमेज पर क्लिक करिए और देखिए ये काफ़ी बड़ा है, मैक्सिमम विड्थ पर है। मैं इसे थोड़ा छोटा करूँगा कुछ इस तरह से। देखिए ये ठीक दिख रहा है। मैं आपको ये भी दिखाना चाहता हूँ कि मैंने ये लोगो कैसे बनाया है। ये काफ़ी आसान है। मैंने कैनवा नाम का टूल यूज़ किया है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कैनवा में अकाउंट होने के बाद आपको क्रिएट डिज़ाइन पर क्लिक करना है। इस लोगो के लिए मैंने कस्टम साइज यूज़ किया है। फिर मैंने 1400 टाइम्स 200 पिक्सल्स यूज़ किए हैं दोस्तों। आप दूसरे डायमेंशंस भी यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपको अपना लोगो कैसा चाहिए। फिर नए डिज़ाइन क्रिएट करिए। मैंने देखिए टेक्स्ट टूल लिया है, हेडिंग ऐड किया है, आ, नाम टाइप करिए मैटिक्स रिव्यू और देखिए इसको पूरा कैपिटल किया है, थोड़ा बड़ा किया। मैंने यहाँ पर एक एलिमेंट भी ऐड किया है। एलिमेंट पर जाइए, लेफ्ट साइड पर मार्केटिंग टाइप करिए, ये मार्केटिंग से रिलेटेड होना चाहिए। फिर ग्राफिक्स के अंदर सी ऑल, यहाँ पर अलग अलग मार्केटिंग ग्राफिक्स है जो मैं अपने लोगों के लिए यूज़ कर सकता था, पर मुझे कुछ सिंपल चाहिए, कुछ इस तरह से। मेरे पास कैनवा का प्रीमियम अकाउंट है, इसलिए मेरे पास ज़्यादा एलिमेंट्स का एक्सेस है आपकी तुलना में। जिनके पास अभी भी फ्री अकाउंट होगा, आप भी चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं, आप कलर भी चेंज कर सकते हैं।
एग्ज़ाम्पल रिव्यू का कलर मैंने एक website कलर में चेंज कर दिया है। और देखिए आप ये वाला, हम कलर्स पर अब जाएँगे और इस कलर कोड को ऐड करेंगे। लोगों के लिए हम कलर चेंज कर सकते हैं। मैं इसे अपने एक्सेंट ग्रीन कलर में चेंज करूँगा। येलो को मैं ब्लैक कर दूँगा या जो भी, मैं इसको ग्रीन भी कर सकता हूँ, इसको ब्लैक कर सकता हूँ या जो भी आप चाहें। इस तरह से आप कैनवा को यूज़ करके जल्दी से एक logo क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको दोस्तों एक लाइट बैकग्राउंड जैसे कि व्हाइट के लिए logo चाहिए और एक डार्क बैकग्राउंड के लिए भी चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, देखिए मैं यहाँ पर डुप्लीकेट आइकॉन पर क्लिक करूँगा। अब जो भी ब्लैक में है मैं उसे व्हाइट में चेंज कर दूँगा। ब्लैक पार्ट को हाईलाइट करके उसका कलर व्हाइट कर दीजिए, बैकग्राउंड पर क्लिक करिए और उसको दोस्तों ब्लैक में चेंज कर दीजिए। अब आपके पास लाइट बैकग्राउंड के लिए एक logo है और डार्क बैकग्राउंड के लिए भी है। इन logo डाउनलोड करने के लिए हम शेयर पर क्लिक करेंगे और फिर डाउनलोड पर हम ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड एक्टिवेट करेंगे और डाउनलोड करेंगे। अब हमारे पास कंप्यूटर पर फाइल्स है। अगर आपके पास कैनवा का प्रीमियम अकाउंट नहीं है तो आप देखिए दोस्तों रिमूव पी जी डॉट कॉम नाम की एक website यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आप फ्री में बैकग्राउंड हटा पाएँगे, आपको कैनवा के लिए पे करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं, आप एक रेटिना डिस्प्ले logo भी ऐड कर सकते हैं या आपके नॉर्मल साइज logo का दुगना होना चाहिए। आप कैनवा में भी ऐसा कर सकते हैं। आपको अपनी डिजाइन पर राइट क्लिक करना है, इसकी कॉपी करनी है, डिजाइन को खोलना है, फिर रीसाइज पर जाना है, वैल्यू को डबल करके हाइट को 200 से 400 पिक्सल्स दोस्तों कर दीजिए। रिसाइज पर क्लिक कीजिए। अब आपके पास दुगना साइज होगा। आप इसे फिर से डाउनलोड करके अपलोड कर सकते हैं। रेटिना logo के लिए जो मैंने पहले से ही प्रिपेयर कर लिया है, मैं इसे अपने कंप्यूटर से अपलोड करूंगा। चूज इमेज, ये हो गया। हेडर का काम पूरा हो गया है दोस्तों। पब्लिश पर क्लिक करते हैं। एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूं, अगर आपको अपने हेडर नेविगेशन बार में कैटेगरी ऐड करनी है जो कि आपको कई सारी affiliate मार्केटिंग website और ब्लॉग पर दिखेगी, तो आप ये भी कर सकते हैं। आपको अपने wordpress डैशबोर्ड पर जाना होगा। अपीयरेंस एंड मेन्यू के अंदर आप कैटेगरी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मेन्यू आइटम ऐड करिए, आप कैटेगरी पर क्लिक करेंगे। मेरे पास इस website के लिए एक कैटेगरी है, हम इस पर क्लिक करेंगे, ऐड टू मेन्यू पर क्लिक करेंगे, बॉटम राइट पर सेव मेन्यू। अब जब हम अपनी website पर जाएंगे तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर कैटेगरी लिंक भी है। आप जितनी चाहें उतनी कैटेगरी ऐड कर सकते हैं, आप दूसरे पेज पर भी ऐड कर सकते हैं और फिर दोस्तों उन्हें मेन्यू में ऐड कर दीजिए। अब हम website फुटर बनाएंगे जो कि हमारी website के नीचे विजिबल होगा। यह ऐसा दिखेगा, हमारे पास logo है, ये सेपरेटर है और फिर हमारे पॉलिसी पेजेस और सबसे नीचे कॉपीराइट नोटिस। तो अपने पेज पर जाते हैं।
यहाँ दोस्तों टॉप पर कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ फुटर बॉटम का टेक्स्ट चेंज करेंगे। फुटर बॉटम पर क्लिक करते हैं। टेक्स्ट को चेंज करने के लिए हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे। मैं अपने एग्जाम्पल website से कॉपी करूँगा। इस टेक्स्ट को कॉपी करिए और यहाँ पर पेस्ट करिए। आप फुटर बॉटम हटा भी सकते हैं, अगर आपको ये नहीं चाहिए तो इस ऑप्शन को अनटिक कर दीजिएगा और फुटर बॉटम डिसेबल हो जाएगा। मैं फुटर बॉटम बैकग्राउंड कलर भी चेंज करना चाहता हूँ। मैं इस कलर को यूज करूंगा, इसे कॉपी करूंगा। हम कस्टमाइजर पर वापस जाते हैं, बैकग्राउंड कलर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कलर कोड पेस्ट करेंगे और पब्लिश पर क्लिक करके चेंजेस को सेव करते हैं। क्योंकि ये वाला सेक्शन है, हम वापस जाएंगे और फुटर और विजेट्स पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले हमें ये डिसाइड करना है कि हमें फुटर में कितने कॉलम चाहिए। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखिए केवल एक ही कॉलम है, जो कि सबसे सिंपल वर्जन है। हम चार कॉलम को केवल एक ही कॉलम में चेंज करेंगे ऐसे। फिर मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा। टेक्स्ट कलर के लिए मैं इसे टोटल व्हाइट में चेंज करूंगा। लिंक होवर कलर के लिए मैं इसे एक्सेंट ग्रीन में चेंज करूंगा। जो ये है, वापस जाते हैं और इस कलर कोड को यहाँ पर पेस्ट करते हैं। हम चेंजेस सेव करेंगे और पब्लिश पर क्लिक करेंगे। मैं बैकग्राउंड कलर चेंज करना भूल गया, तो यहाँ पर हमारे पास सेम कलर है जो फुटर बॉटम पर था, जो कि यहाँ पे है। हम इसे कॉपी करेंगे, बैकग्राउंड कलर पर जाएंगे, कलर कोड को कॉपी पेस्ट करेंगे। अब हम फिर से पब्लिश करेंगे। अब हम फुटर में कंटेंट ऐड करने के लिए रेडी हैं। तो दोस्तों अब हम वापस जाएंगे विजेट्स पर, फुटर वन। यहाँ पर हम इस प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे ताकि हम फुटर में अलग अलग एलिमेंट्स ऐड कर पाएं। सबसे पहले मैं अपना लोगो ऐड करूंगा जो मैंने एक डार्क बैकग्राउंड के लिए बनाया है। मैं इमेज चूज करूंगा, फिर अपलोड पर क्लिक कर सकते हैं या अपने लोगो को ड्रैग और ड्रॉप भी कर सकते हैं। और फिर देखिए ये अपलोड हो जाएगा। अभी ये काफी बड़ा है, अभी हम इसे लेफ्ट साइड में ड्रैग करेंगे जिससे ये थोड़ा छोटा हो जाएगा। मैं एक्सपेरिमेंट करूंगा कि सबसे अच्छा क्या दिख रहा है। मुझे लगता है कि ये ठीक है। पॉलिसी लिंक ऐड करने के लिए पहले मैं एक सेपरेटर ऐड करूंगा, फिर से प्लस आइकॉन पर क्लिक करूंगा, सेपरेटर टाइप करूंगा। हम इसे यूज कर सकते हैं यहाँ और इससे ज्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। फिर से प्लस आइकॉन पर क्लिक करते हैं। मैं कुछ टेक्स्ट ऐड करूंगा, पैराग्राफ पर क्लिक करूंगा, मैं पॉलिसी टाइप करूंगा जो मैं ऐड करना चाहता हूं। मैं प्राइवेसी पॉलिसी ऐड करूंगा। मैं ये लाइन ऐड करूंगा। मैं टर्म्स ऑफ सर्विस पेज की लिंक भी ऐड करूंगा। टेक्स्ट को बीच में लाने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे।
और अलाइन टेक्स्ट सेंटर और ये यहाँ पर होना चाहिए। फुटर के लिए इतना काफ़ी है, हमें बस एक और चीज़ करने की ज़रूरत है। हमें इस टेक्स्ट को लिंक बनाना है जो प्राइवेसी पॉलिसी पेज पर जानी चाहिए। तो हमें यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों लिंक ऐड करना है। हमने अभी प्राइवेसी पॉलिसी नहीं बनाई है और टर्म्स ऑफ़ सर्विसेज़ पेज भी नहीं है तो हमें पहले वो पेज क्रिएट करने हैं और फिर उन्हें अपने फुटर मेन्यू में लिंक कर सकते हैं।